Let's solve it first, ठीक है। यूनिटरी मेथड सिंपल है, ठीक है। A stock of food grains is enough for 240 men for 48 days, ठीक है। तो बाय यूजिंग यूनिटरी मेथड इस तरीके से लिखूँगा मैं, by using, by using unitary method, ठीक है, बाय यूजिंग यूनिटरी मेथड। अच्छा, अगर 240 मेन, 240 मेन और यहाँ पर नंबर ऑफ डेज, अगर 240 मेन के लिए वो जो फूड है, ठीक है, वो कितने दिन पहुँच रहा है, 48 डेज पहुँच रहा है। और अगर लोग कम हो जाए, 160 मेन हो जाए, तो जाहिर सी बात है 160 मेन के लिए वो फूड ज्यादा दिन पहुंचेगा। मोर इनडायरेक्ट प्रोपोर्शन कहते हैं इसे, ठीक है। इसलिए जिन बच्चों को समझ में नहीं आ रहा है, अगर किसी को ऐसा लगता है कि उनको डिफिकल्टी हो रही है समझने में, तो मैं फिर से क-, कहूँगा कि जो हमारा ऑनलाइन ऐप है, Defence Officers Academy का ऐप है, उस पर आप ज़रूर हमारे ऑनलाइन कोर्सेज को अवेल कराओ एज सुन एज पॉसिबल। बड़ा अच्छा टाइम है, घर पे बैठे हैं, बहुत जल्दी आप अपना कोर्स कंप्लीट कर सकते हैं और मैथ्स में महारत हासिल कर सकते हैं, ठीक है। So this will be more by less into individual value, more upon less into individual value, individual value, ठीक है। तो ये 48 डेज क्या है, individual value. Answer will come in terms of days only, individual value, ठीक है। तो इसमें मोर क्या है, what is more, 240 upon 160 into 48 days. Let's solve it, इसको सॉल्व कर लेते हैं फटाफट से। और इसको जैसे ही हम लोग सॉल्व करेंगे तो 0 से 0 कैंसिल, एट टू ज़ा सिक्सटीन, एट थ्री ज़ा twenty four, two twenty four and twenty four three ज़ा seventy two days. So 72 days is the right answer.